Hello friends, welcome to my YouTube channel healthy life. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको स्किन से जुड़ी परेशानियों के बारे में बताऊंगी। दोस्तों, ये तो सबको पता है कि स्किन पर पिंपल होते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये होते क्यों हैं, कैसे होते हैं और कब होते हैं? तो आपके इन सभी सवालों का जवाब इस वीडियो में मिल जाएगा, इसलिए आप इस वीडियो को इन तक ज़रूर देखें। इससे पहले कि मैं इसके बारे में पूरी जानकारी दूं, आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। सबसे पहले हम जानेंगे मुहांसे क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि मुहांसे की समस्या आजकल आम बात हो गई है, जो कि किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो जाती है। जिसकी स्किन ऑयली होती है उन्हें यह समस्या ज़्यादा परेशान करती है, इसलिए आप इस समस्या को ज़्यादा गंभीरता से लें। बहुत से लोग तो ये सोचते हैं कि ज़्यादा तला भुना खा लेने से ये समस्या होती है। अब आप ये मत सोचिएगा कि आपको अगर ये परेशानी है तो आप तला भुना खा सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो इसके साथ ही आपको और भी अन्य परेशानियों को भी झेलना पड़ सकता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये त्वचा विकार हमारी स्किन के भीतर तेल बनने वाले ग्रंथियों और बालों के रोम में सूजन आने के कारण होती है। बालों के रोम हमारी स्किन के नीचे मौजूद होते हैं। तेल बनने वाली ग्रंथियां जब तेल का उत्पादन करती हैं तो आपकी स्किन के साथ-साथ आपके बालों को भी मॉइस्चराइज करती है। मुहांसे की समस्या तब पैदा होती है जब स्किन से निकलने वाले ऑयल का उत्पादन तो बढ़ जाता है, लेकिन स्किन सेल्स के फैलाव में कमी आ जाती है। इस स्थिति के कारण स्किन सेल्स ब्लॉक हो जाते हैं और उसमें मौजूद ऑयल वहीं रुक जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप सूजन और मुहांसे हो जाते हैं। मुहांसे जवानी के दिनों में लड़के और लड़कियां दोनों में हो सकते हैं और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि 40 के 50 वाले उम्र के लोगों को मुहांसे की समस्या नहीं आती है। अब मैं आपको बताऊंगी कि इसके लक्षण क्या होते हैं। मुहांसे आपकी स्किन पर मवाद या फिर बिना मवाद के छोटे बड़े आकार के थक्के के रूप में दिखाई दे सकते हैं। ये थक्के अपना आकार बढ़ाते रहते हैं। मुहांसे चेहरे के उस हिस्से में ज़्यादा होते हैं जहां तेल ग्रंथियां अधिक सक्रिय होती हैं, जैसे चेहरा, गर्दन, कंधे, छाती और पीठ का ऊपर वाला हिस्सा। अगर आप इन मुहांसों से बचना चाहते हैं तो आप अपनी जीवन शैली में बदलाव करके भी इन्हें ठीक कर सकते हैं। अगर आप कोई भी अच्छा स्किन केयर रूटीन फॉलो नहीं कर रहे हैं तो निश्चित रूप से मुहांसों का शिकार हो सकते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि आप एक सही और अच्छे स्किन केयर रूटीन को फॉलो करें या फिर इन बातों पर ध्यान दें। पहला, दिन में कम से कम दो बार अपना चेहरा ज़रूर धोएं। दूसरा, त्वचा पर हमेशा जेंटल अल्कोहल के प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करें। तीसरा, त्वचा को स्क्रब ना करें। चार नंबर, क्लींजर लगाने के लिए हमेशा अपनी उंगलियों का उपयोग करें। पाँच नंबर, चेहरे को धोने के लिए हमेशा गुनगुने पानी का उपयोग करें। छः नंबर, दिन भर में बार बार चेहरे को छूने की आदत छोड़िए।
सात नंबर है, जिन लोगों के बाल ऑयली हैं उन्हें नियमित रूप से शैम्पू करना चाहिए। आठ नंबर है, मुहांसों को दबाने या फिर फोड़ने की कोशिश ना करें, क्योंकि ये फिर ठीक होने में अधिक समय ले सकते हैं और बाद में वही निशान का कारण बन जाते हैं। तो दोस्तों, ये थी मुहांसे से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारियाँ। Thanks for watching this video. आपको ये वीडियो कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे ऐसे ही नए वीडियो के साथ।